Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. My name is Krishna Arora. आज का हमारा सब्जेक्ट है संस्कृत। आज हम संस्कृत में अत्र और तत्र में अंतर देखेंगे और इसके कुछ एग्जाम्पल्स देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले है अत्र, जिसका हिंदी अर्थ होता है यहाँ। तो इसका प्रयोग कहाँ किया जाता है? यह उस स्थान की ओर संकेत करता है जो वक्ता के पास या संदर्भ के स्थान के पास होता है। यानी जो बोलने वाला है वो उसके पास में जो वस्तु या कोई चीज़ होती है उसके लिए हम यहाँ का प्रयोग करते हैं, जिसे हम संस्कृत में कहते हैं अत्र। तो अब हम इसका एग्जाम्पल के रूप में समझते हैं। अब इसका एग्जाम्पल है अत्र ग्रामे वाणिज्यम नष्टम। यहाँ इस गांव में व्यापार हानि हुई है, यानी ये पास ही का गांव है इसलिए यहाँ अत्र का प्रयोग किया गया है, अत्र ग्रामे वाणिज्यम नष्टम। अब नेक्स्ट है तत्र, जिसका अर्थ होता है वहां। अब इसका प्रयोग कहाँ किया जाता है? यह उस स्थान की ओर संकेत करता है जो वक्ता के पास या संदर्भ के स्थान से दूर होता है, यानी वक्ता से भी दूर और संदर्भ के स्थान से भी दूर होता है। तो अब हम इसको एग्जाम्पल के रूप में समझते हैं कि तत्र का प्रयोग कहाँ किया जाता है। तो आइए अब हम इसके एग्जाम्पल्स देखते हैं। इसके एग्जाम्पल है तत्र नदी तीरे सुंदरम वनम अस्ति। वहाँ नदी के किनारे सुंदर जंगल है, यानी हम नदी के इस ओर खड़े हैं और नदी के उस ओर वहाँ नदी के किनारे सुंदर जंगल है। तो तत्र नदी तीरे सुंदरम वनम या अरण्यम अस्ति। अब हम अत्र और तत्र के और एग्जाम्पल देके उसको समझते हैं कि उसमें क्या क्या होता है, कैसे कैसे एग्जाम्पल्स होते हैं। तो अब हम सबसे पहले अत्र के एग्जाम्पल्स देखेंगे। तो चलिए अब हम देखते हैं अत्र विद्यालय गच्छामि, यानी यहाँ मैं विद्यालय जा रहा हूँ या यहाँ मैं विद्यालय जाता हूँ। नेक्स्ट, अत्र पुस्तकम पठामि, यानी यहाँ मैं पुस्तक पढ़ता हूँ या यहाँ मैं किताब पढ़ रहा हूँ। तो ये पास की ओर संकेत कर रहा है, इसलिए यहाँ अत्र का प्रयोग किया गया है। अब हम तत्र के उदाहरण देखते हैं। तत्र नदी तीरे वनम दृश्यते, वहाँ नदी के किनारे एक जंगल दिखाई देता है, यानी नदी के वहाँ दूर है इसलिए यहाँ पे तत्र का प्रयोग किया गया है। तत्र नदी तीरे वनम दृश्यते। नेक्स्ट, तत्र शिवालय पूजा भवति, यानी वहाँ मंदिर में पूजा होती है। शिवालय यानी शिव जी का मंदिर, तो यहाँ पे लिखा हुआ है तत्र शिवालय पूजा भवति, वहाँ मंदिर में पूजा होती है। तो ये तो हुए कुछ अत्र और तत्र के एग्जाम्पल। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरह के और वीडियोस के लिए मुझे सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.